योगी सरकार ने इस बार नकल वेहिन परिक्षा कराने के लिए परिक्षा केंद्रों पर CCTV कैमरे लगवा दिये। ऐसे में नकल नहीं कर पाने के कारण कुछ छात्र सवाल का जवाब न लिखकर उसके बदले अपनी प्रेम कहानी और गुरू के लिए अच्छे अच्छे सूक्तियां और कविताइं लिख डाली। हद तो तब हो गई जब एक छात्र ने पास करने के लिए कौपी में सिर्फ दस का नोट रखर परिक्षक का मजा कोड़ाया। आपको बता दें कि आगरा में पाँच केंद्रों पर परिक्षा मुल्यांकन का कारे चल रहा है। ये मुल्यांकन 31 मार्च तक होना है। इस बार नकल वेहीन परिक्षा होने के कारण कौपीयों में सवालों के जवाब न लिखकर छात्रों ने उल्टे सीधे जवाब लिखे हैं। पंजाब के सिरी टीवी के लिए आगरा से ब्रिजभूशन की रिपोर्ट।